विद्यार्थियों, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे यकृत के कार्य। तो फटाफट हम यकृत के कार्य शुरू करते हैं। जिन विद्यार्थियों ने अपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपको एक ओके biology by BSS के पास रेड बटन दिखेगा, उसको आप सब्सक्राइब कर लें। तो अपन पढ़ेंगे function of liver. तो liver बहुत ही महत्वपूर्ण एक शरीर की ग्रंथि है जो बहुत सारे कार्य करती है। इस कारण इसको अपन एक केमिकल फैक्ट्री या शरीर का रासायनिक कारखाना कहते हैं। बहुत सारे इसमें रासायनिक पदार्थ बनते हैं और ये बहुत व्यस्त रहने वाली ग्रंथि है, तो इसको व्यस्त बंदरगाह भी कहते हैं कि बहुत से यहाँ पर ब्लड रुधिर है वो आता है और वहाँ से कई प्रकार के खनिज तत्व यहाँ स्टोर होते हैं और उस ब्लड के साथ कई जो उपयोगी शरीर को चाहिए वो खनिज तत्व वापस ब्लड में मिलकर शरीर में भी पहुँचाए जाते हैं। तो इस तरह से एक बंदरगाह की तरह भी ये कार्य करता है। तो सबसे पहले अपन इसका फर्स्ट कार्य पढ़ते हैं, पीत का निर्माण। पीत का निर्माण, पीत को हम bile भी कहते हैं। तो ये इसका सबसे प्रमुख कार्य है लीवर का, सबसे प्रमुख कार्य पीत का निर्माण करना है। तो जो पीत का निर्माण है वो तो यकृत अर्थात लीवर करेगा, और लीवर में भी कौन, लीवर की जो यकृत कोशिकाएं हैं वो इसका निर्माण कर रही है। वहाँ पर हमने कहा था कि यकृत कोशिकाएं हैं वो इस आरबीसी का विघटन करते हुए इसका निर्माण करेगी। तो यकृत कोशिकाएं जिनको अपन हिपेटोसाइट्स भी कहते हैं, हिपेटोसाइट्स अर्थात पीत का निर्माण है वो यकृत की यकृत कोशिकाओं अर्थात हिपेटोसाइट हिपेटोसाइट्स के द्वारा होता है। लेकिन इसका जो संग्रहण है वो संग्रहण कहाँ होता है, पित्ताशय के अंदर होता है। जैसे नाम से स्पष्ट है, पीत का आशय है ये, तो पित्ताशय में इसका संग्रह होता है जिसको हम गाल ब्लेडर भी कहते हैं। तो गाल ब्लेडर है वो इसमें पीत भरा रहता है और जब भी ज़रूरत पड़ती है, जब अपन भोजन करते हैं जब पीत की ज़रूरत पड़ती है तो यकृत भी पीत बना रहा है और पित्ताशय में भी कटा है। तो कोलेसिस्टोकाइनिन छोटी आंत में एक हार्मोन स्रावित होता है, वो इसको संकुचित करता है और पित्ताशय से हार्मोन है वो छोटी आंत में पहुंच जाता है और भोजन को भोजन को में वसा को पचाने में मदद करेगा। अब ये जो पीत है वास्तव में है क्या, ये जो bile है ये है क्या? तो अपन पीत को अगर देखें तो ये एक हल्का क्षारीय तरल है, हरे रंग का होता है, ये हरे रंग का है। एक तो हल्का क्षारीय तरल है और हरे रंग का होता है। इसका अगर अपन संगठन देखें तो ये इसका संगठन है, मतलब ये किस किस का बना होता है, इसके अंदर सबसे ज़्यादा होता है जैसे पानी है, 98% इसके अंदर पानी होता है। इसके अंदर बहुत ही महत्वपूर्ण पीत लवण कर लवण होते हैं। ये लवण है वो वसा का पायसीकरण करने में मदद करेंगे। तो जो इसके अंदर साल्ट होते हैं, bile salt, इसको अंग्रेजी में कहते हैं अपन bile salt, ये bile salt वसा का पायसीकरण करने में मदद करेंगे। इसके अलावा इसमें होते हैं बहुत ही महत्वपूर्ण पीत वर्णक। ये जो पीत वर्णक होते हैं ये दो टाइप के होते हैं इसके अंदर। एक तो होता है biliverdin, एक तो होता है इसके अंदर biliverdin और एक होता है इसके अंदर bilirubin, रूबीन, biliverdin और bilirubin, ये दो तरह के वर्णक होते हैं। तो जो biliverdin वर्णक है ये हरे रंग का वर्णक है, इसका रंग हरा होता है, और जो bilirubin है ये पीला होता है। तो ये तो ग्रीन कलर है, ग्रीन कलर के अंदर पाया जाता है, और ये हमारे येलो कलर के अंदर पाया जाता है। इसको आप कि किस तरह से याद करेंगे कि तो एक तो शब्द याद करना, जैसे याद करने की एक ट्रिक बता देता हूँ मैं। जैसे वेज है तो वेज से आप इसको याद कर लेना एक को, जैसे वेज फॉर विरिडीन, तो विरिडीन कैसा है, ग्रीन है। तो इस तरह से आप इसको याद कर सकते हो। जैसे वेज विरिडीन है वो ग्रीन है, बाकी जो bilirubin है रूबीन वो पीले कलर का होता है। तो इस तरह से ये हरा और पीले रंग के इसमें दो वर्णक पाए जाते हैं। इसके अलावा कुछ इसके अंदर बहुत ही महत्वपूर्ण कार अकार्बनिक लवण या अकार्बनिक आयन्स पाए जाते हैं। अकार्बनिक आयन है वो, जैसे अकार्बनिक आयन के इसके अंदर पोटेशियम है, क्लोराइड है और कैल्शियम आयन है, बाइकार्बोनेट आयन है। तो ये जो बाइकार्बोनेट आयन है इस कारण से ये इसकी के क्या होती है, क्षारीय हल्की क्षारीय प्रकृति पाई जाती है, क्षारीय प्रकृति का तरल होता है ये इस बाइकार्बोनेट के कारण। और इसके अंदर कुछ वसाएँ भी पाई जाती है, जैसे इसके अंदर एक तो होता है जैसे कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल इसके अंदर पाए जाते हैं या कोलेस्ट्रॉल इसमें जमा रहता है। इसके अलावा कुछ वसीय अम्ल भी इसके अंदर पाए जाते हैं। तो ये कुछ तरह की इसमें वसाएँ पाई जाती है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इसमें कोई भी पाचक एंजाइम नहीं पाया जाता है। ये एक bile की या पीत की एक बड़ी विशेषता है कि इसमें किसी भी तरह का कोई पाचक एंजाइम नहीं पाया जाता है। ये इसकी मोस्ट इम्पोर्टेंट एक तथ्य है कि बील जो bile है या पीत है, ऐसा एक रस है, एक स्राव है जिसके अंदर किसी तरह का कोई एंजाइम देखने को नहीं मिल रहा है। ये जो पीत है इसका ये क्या कार्य करता है, तो पीत के अपन कार्य कर लें, देखें function of bile, तो ये बहुत सारे काम करता है। जैसे ये वसा का पायसीकरण करता है, वसा का पायसीकरण। अभी वसा का पायसीकरण क्या है, जैसे ये वसा की बूंद है एक, ये वसा की बूंद है, तो इसके चारों ओर ये bile salt इकट्ठे हो जाते हैं, ये इसके चारों ओर bile salt इकट्ठे हो जाते हैं। ये है bile salt यानी पीत के लवण है। तो इनमें क्या होता है कि इसके भी दो सिरे होते हैं, जैसे इधर वाला ये सिरा तो है जल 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 रागी है, और जो अंदर वाले सिरे हैं इसके वो है जल विरागी। तो इन्हें जो bile लवण होते हैं या पीत लवण उसके उसके भी दो सिरे होते हैं। तो ये क्या करते हैं, जो बड़ी बूंद है इस बूंद को छोटी छोटी बूंदों में तोड़ देती है। बस यही है इसका पायसीकरण, यानी वसा की छोटी छोटी बूंदें बना देती है ताकि जो लाइपेज है वो इसको आसानी से पचा सकेगा। तो वसा का पायसीकरण करने का इसका सबसे इम्पोर्टेंट काम है। दूसरी बात, जब ये वसा का पायसीकरण करता है तो छोटी छोटी गोलिकाओं में बांट देता है, जिससे क्या होता है, वसा वसा का पृष्ठ तनाव है वो कम करता है। तो पृष्ठ तनाव कम हो जाता है तो लाइपेज इसको आसानी से पचा देता है। पृष्ठ तनाव कम होने का मतलब है छोटी छोटी गोलियां बनाई जाती है, बनाई जाती है, जिससे इनका पृष्ठ तनाव कम हो गया। पृष्ठ तनाव कम होने से लाइपेज इसको आसानी से पचा देगा। जैसे हम एक सिंपल सा उदाहरण लें कि एक जैसे पचास किलो का बैग है तो उसको उठाना मुश्किल होता है, और उसकी जगह अगर अपन दस दस किलो के दस दस किलो के पाँच छोटे छोटे बैग बना लें तो उनको ले जाना आसान होता है। इसी इसी प्रकार से एक बड़ी वसा की बूंद को पचाना मुश्किल है, तो उससे क्या होता है कि ये इस वसा की बड़ी बूंद को छोटी छोटी बूंदों में बांट देता है और इसे ही पायसीकरण कहते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है कि लाइपेज इन छोटी छोटी बूंदों को आसानी से पचा देता है। एक इसका बहुत महत्वपूर्ण काम ये है कि ये आंत में को जैसे आंत में जो अम्ल आता है, आंत में अम्ल को उदासीन करता है। जो आमाशय में एसिड अम्ल होता है वो जब आंत में आता है तो उसको उदासीन करना पड़ता है ताकि क्षारीय प्रकृति के जो एंजाइम वो आसानी से कार्य कर सके। तो ये भी ए, काम करता है कि ये आंत में जो अम्ल आ गया वो एच जो आ गया उसको उदासीन करने का काम करेगा। और इसका एक महत्वपूर्ण काम है कि जब bile या पीत है वो भोजन में मिल जाता है, तो ये भोजन को सड़ने से भी बचाता है, सड़ने से बचाता है। एक इसका इम्पोर्टेंट कार्य है कि ये बहुत सारे उत्सर्जी पदार्थों को शरीर से बाहर निकालने का कार्य भी करता है, कार्य करता है। तो ये इसके बहुत सारे काम हो गए। इसके अलावा जैसे एक इम्पोर्टेंट बात और कर लें कि जो अग्नाशयी लाइपेज है जो आगे इसका काम करेगा, तो अग्नाशयी लाइपेज है जो अग्नाशयी रस के अंदर पाया जाता है, लिपिड को पचाने वाला, उसको bile है वो सक्रिय कर देता है, यथार्थ इसको एक्टिव कर देता है। तो ये भी सारे काम हो गए। तो ये सारे कार्य हैं वो bile के है। वसा का पायसीकरण करता है, उसका प्रस्ताव कम करता है, वसीय जो आंत्र में अम्ल आ गया एसिड अम्ल आमाशय से, उसको उदासीन कर दिया, भोजन को सड़ने से बचाता है और उत्सर्जित पदार्थों को शरीर से बाहर भेजने का काम करता है, अग्नाशयी लाइपेज को सक्रिय करता है। ये इसके काम मुख्य रूप से हो गए। तो नेक्स्ट अपन देखें कि ये जो आखिर ये बनते कैसे हैं, अगर इसके निर्माण अपन देखें तो इस अपने यहाँ होता क्या है कि इसके अंदर है कि जैसे हमारे आरबीसी है, रेड ब्लड सेल है, तो रेड ब्लड सेल का क्या होता है कि इसका ब्रेक डाउन होता है, ब्रेक डाउन यानी इसका ये टूटती है। और ये ये काम कहाँ होता है हमारे यकृत के अंदर। तो यकृत में जैसे आरबीसी का ब्रेक डाउन होता है तो वहाँ पर दो चीज़ें बनती है। आरबीसी में जानते हैं हीमोग्लोबिन होता है, तो वहाँ पर एक तो बन गया ग्लोबिन जो कि एक प्रोटीन पार्ट है, और एक बन गया हीम। तो ये तो बन गया हीम और ये बन गया ग्लोबिन। तो ग्लोबिन तो बना हुआ प्रोटीन का, तो इसमें ये ग्लोबिन आगे किसमें टूट जाता है, ये ग्लोबिन है वो अमीनो अम्ल में टूट जाता है। और ये अमीनो अम्ल कहाँ चले जाते हैं, ये अमीनो अम्ल जो पूल है वहाँ पर चले जाते हैं जहाँ पर अमीनो अम्ल इकट्ठा होते हैं, और फिर ये पुनर्चक्रण द्वारा पुनर्चक्रण द्वारा नए एचबी का निर्माण करते हैं। तो नए एचबी का निर्माण करने लग जाते हैं। और अब ये बचा हीम, जैसे ग्लोबिन तो पूरा काम आ गया, ग्लोबिन अमीनो अम्ल में टूट गया क्योंकि ग्लोबिन प्रोटीन पार्ट है और प्रोटीन हम जानते हैं कि अमीनो अम्ल के बने होते हैं, तो अमीनो अम्ल में टूट गया। अमीनो अम्ल जाकर अमीनो अम्ल जहाँ पर पूल है, जहाँ पर अमीनो अम्ल कोश इकट्ठे रहते हैं लीवर के अंदर, वहाँ पर जाकर ये स्टोर हो गया और नए एचबी बनाने में ये ब्लड में मिलता रहेगा।
या जो बोन मेरो वहाँ पर जाता रहेगा। अब बाकी जो हीम बच गया, इस हीम का क्या होता है कि हीम ए, इसके अंदर एक हम जानते हैं हीम के अंदर एक F E two plus ion होता है इसके संरचना के अं-, के अंदर। तो इसमें होगा क्या कि जैसे ही हीम बनेगा तो ये लीवर में क्या होगा, एक हीम ऑक्सीजनेज एंजाइम होता है, ऑक्सीजिनेज, ऑक्सीजनेज एंजाइम। तो ये क्या करता है, ये यहाँ से हीम को हटा देगा। जो ये फेरस आयन है इस फेरस आयन को हटा देगा और ये फेरस आयन है वो पुनर्चक्रण के लिए चला जाएगा और नए एच बी का निर्माण करने में सहायक होगा। अब ये फेरस तो हट गया, अब जो बाकी का जो पार्ट है वो यहाँ पर बनाएगा biliverdin, ये biliverdin बना देगा। और ये biliverdin कैसा है, हरा रंग का वर्णक बन गया है, यहाँ पर हरे रंग का वर्णक बन गया है biliverdin. अब ये biliverdin चूँकि यहाँ पर पित्ताशय में भी जैसे पित्ताशय में भी इकट्ठा होता रहेगा या बनता रहेगा, लेकिन इसमें कुछ bilirubin क्या होता है आगे जाकर इसका अपचयन होता है, रिडक अपचयन होता है। और यहाँ पर एक एंजाइम होता है रिडक्टेज, रिडक्टेज एंजाइम जो इसका रिडक्शन या अपचयन करेगा, तो यहाँ पर बनेगा bilirubin, ये पीले रंग का वर्णक बन गया। अब इसमें से कुछ जो biliverdin है वो अपचित होकर bilirubin के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं। अब इस bilirubin का आगे क्या होगा, तो देखो हम, हमने एक हिपेटिक डक्ट पढ़ी थी कि हिपेटिक डक्ट है वो जो हिपेटोसाइट्स के अंदर जो जितना भी bile या पीत बनता है उस पीत को वहाँ से इकट्ठा करके लेके आएगी, छोटी आंत तक लेके जाएगी। तो अभी क्या हुआ कि bilirubin बन गया, bilirubin. तो ये bilirubin का क्या होने वाला आगे कि ये bilirubin है ये भी लीवर के अंदर जैसे बन रहा है, तो यहाँ से ये bile डक्ट में, जिसको हमने हिपेटिक डक्ट भी कहा था, हिपेटिक डक्ट पिछले वीडियो में हमने इसको पढ़ा था अच्छी तरह से, तो वहाँ से एक नली आती है और ये सारा bile है वो इकट्ठा करके छोटी आंत में लेके आ जाती है। छोटी आंत का जो कौन सा भाग है, ड्यूडिनम, ड्यूडेनम जो पार्ट है, फर्स्ट पार्ट यू आकार का पार्ट जो हमने पढ़ा था कि आमाशय से ये निकलता है, तो वहाँ से यहाँ से इसको लेके आ जाती है, तो ड्यूडेनम में लेके आ गई। और छोटी आंत में ये भोजन में मिलता रहेगा और कहाँ चला जाएगा, ये बड़ी आंत के अंदर चला जाएगा, यानी लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर चला गया ये। और लार्ज इंटेस्टाइन से, अब लार्ज इंटेस्टाइन में क्या होता है, बहुत सारे बैक्टीरिया रहते हैं, हम जानते हैं कि कई तरह के इसके अंदर बैक्टीरिया पाए जाते हैं, सजीव बैक्टीरिया रहते हैं। तो वहाँ पर क्या होता है, बड़ी आंत में इसका क्या होता है, जीवाणु, जीवाणुवीय क्रिया द्वारा वहाँ पर बैक्टीरिया इस पर एक्शन करेंगे, क्रिया करेंगे, तो वहाँ पर ये जो bilirubin है, ये bilirubin एक पदार्थ जिसको हम कहते हैं यूरोबिलिनोजन, इसके अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। ये ये यूरोबिलिनोज यूरोबिलिनोजन के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। अभी इस यूरोबिलिनोजन में क्या होता है कि अधिकांश जो यूरोबिलिनोजन है वो तो बद, कुछ समय पश्चात बदल जाएगा स्टेरकोबी स्टेरकोबिलिनोजन, ये एक अन्य एक पदार्थ के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा स्टेरकोबिलिनोजन। और कुछ है जैसे 90 परसेंट तो ये इस तरह से कन्वर्ट हो गया, और जो 10 परसेंट यूरोबिलिनोजन बचेगा ये क्या होगा, ब्लड के द्वारा, ब्लड के द्वारा सीधा ब्लड में जाएगा और ब्लड के द्वारा किस में चला जाएगा, हमारे किडनी के अंदर चला गया, मतलब वर्क के अंदर चला गया। अब ये जो यूरोबिलिनोजन होता है ना, ये देखो कलरलेस होता है, कलरलेस। अभी ये रंगहीन पदार्थ है, रंगहीन। तो होगा होने वाला क्या है आगे कि ये जो कलर रंगहीन है और ये रंगहीन का टेन परसेंट यानी यूरोबिलिनोजन का दस परसेंट यूरोबिलिनोजन है वो किडनी के अंदर चला गया। और किडनी के जाने के पश्चात इसका क्या होगा वहाँ पर, यानी यहाँ पर ये आ गया यूरोबिलिनोजन, जो दस परसेंट है वो किडनी में आ गया। तो यहाँ पर इसका क्या होगा, ये ऑक्सीडाइज होगा, यहाँ पर ऑक्सीडाइज्ड मतलब ऑक्सीकृत होगा यहाँ पर, और ऑक्सीकृत होगा तो ये एक पदार्थ जिसका नाम है यूरोबिलिन, ये इसको हम कहते हैं urochrome, urochrome के अंदर ये कन्वर्ट हो जाएगा। और ये जो urochrome है ये येलो रंग का एक पदार्थ होता है, येलो कलर, पीले रंग का पदार्थ, और इसी के कारण हमारा मूत्र है वो पीला होता है। तो ये मूत्र को पीला रंग प्रदान करता है। तो हम कई बार कहते हैं कि मूत्र का रंग पीला क्यों होता है, तो हम ये कहते हैं कि urochrome के कारण या यूरोबिलिन के कारण मूत्र का रंग पीला होता है। तो ये इस तरह से बना है। अभी ये जो नब्बे परसेंट बड़ी आंत के अंदर स्टेर को कोबिलिनोजन बच गया, तो ये ये भी यहाँ पर क्या होगा, जो बड़ी आंत है ये बड़ी आंत के अंदर है, तो यहाँ पर इसका भी क्या होगा, ऑक्सीडाइज होगा, ये ये ऑक्सीकृत होगा और ऑक्सीकृत होने के पश्चात एक पदार्थ के अंदर बदलेगा जिसको अपन कहते हैं स्टेरकोबिलिन, मतलब ये हट जाएगा, ओजन हट जाएगा इसका, तो ये बदल जाएगा स्टेरकोबिलिन, यहाँ तक ये कन्वर्ट हो जाएगा इसके अंदर। और ये जो है ये एक भूरे रंग का पदार्थ है, भूरे रंग का भूरे रंग का ये पदार्थ है और भूरे रंग का होने के कारण ये हमारे जो मल है, ये मल को भूरा रंग प्रदान करता है, मतलब ब्राउन कलर इसको प्रदान करेगा। तो हम कहते हैं मल का जो बुरा रंग है वो किसके कारण होता है, स्टेरकोबिलिन के कारण। और मूत्र का रंग होता है वो यूरोबिलिन के कारण या urochrome के कारण। तो ये सारी बात है वो यूरोबिलिनोजन के कारण हुआ है। तो कुछ तो सीधा जैसे ब्लड के द्वारा या रुधिर के द्वारा किडनी में चला गया, वहाँ पर ऑक्सीकृत होकर urochrome या यूरोबिलिन में बदल गया। और कुछ जो बढ़िया ज़्यादातर जो यूरोबिलिनोजन है वो स्टेरकोबिलिनोजन के अंदर बदल कर इसका ऑक्सीकृत होकर स्टेरकोबिलिन के अंदर कन्वर्ट होकर मल को बुरा रंग प्रदान करता है। हम एक चीज़ इसके अंदर पढ़ते हैं कई बार कि पीलिया हो जाता है, पीलिया। तो ये पीलिया किसके कारण होता है? तो जो पीलिया है जिसको अपन कहते हैं जॉन्डिस, ये जो जॉन्डिस है वो किसके कारण होता है? तो ये जो bilirubin है जो पीले रंग का है, bilirubin हमने पीले रंग का कहा था, तो बिल के उच्च स्तर के कारण होता है। तो जब ब्लड के अंदर bilirubin बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो हम उसको पीलिया कहते हैं। सामान्य इसकी अगर अपन बात करें तो सामान्य जैसे ये लगभग वन मेगाग्राम पर डेसीलीटर के अंदर ये पाया जाता है, यानी बहुत कम होता है। लेकिन जो इसका हाई लेवल कभी कभार जब बढ़ जाता है तो ये लगभग दो से तीन मेगाग्राम पर डेसीलीटर के अंदर हो जाता है। अभी पीलिया का कारण क्या है? पीलिया का कारण क्या है? तो बहुत सारा कारण है कि इसमें जैसे यकृत की कोई, यकृत का कोई रोग हो सकता है, या जो bile डक्ट है, bile डक्ट में कोई ब्लॉकेज हो या रोक हो, कोई ब्लॉकेज आ गया या उसमें कोई रोक या बाधा उत्पन्न हो गई या वहाँ से bile है वो नहीं आ रहा है, या आरबीसी का अत्यधिक अत्यधिक ब्रेकडाउन, या आरबीसी जो है वो कूपर कोशिकाओं द्वारा बहुत तेज़ी से टूट रही है तो उसके कारण भी ये ज़्यादा बनेगा, ज़्यादा बनेगा तो ब्लड में इसकी मात्रा ज़्यादा हो जाएगी। तो ये कुछ यकृत रोगों में या bile डक्ट में कोई ब्लॉकेज आ गया है या आरबीसी अधिक मात्रा में टूट रही है तो इसके कारण हो सकता है। कई बार हम देखते हैं गाल ब्लेडर है हमारा, गाल ब्लेडर, उसके अंदर गाल ब्लेडर के अंदर यानी पित्ताशय में भी पथरी बन जाती है। तो ये पित्ताशय की जो पथरी है ना, उसका निर्माण कोलेस्ट्रॉल के द्वारा होता है। कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल क्या होता है कि कोलेस्ट्रॉल किसी लवण के साथ, कोलेस्ट्रॉल लवण के साथ जम जाते हैं और उनके जमने से हैं वो पित्ताशय के अंदर पथरी बन जाती है। तो ये तो था हमारा इसका इम्पोर्टेंट कार्य, इसको हमने कहा था कि किस तरह से biliverdin और bilirubin बन रहा है। नेक्स्ट अपन कार्य देख लेते हैं इसके।
जिसको हम कह रहे हैं दूसरा जो इम्पोर्टेंट काम है इसका, कार्बोहाइड्रेट का उपापचय, कार्बोहाइड्रेट का उपापचय, ये भी इसका बहुत इम्पोर्टेंट काम है। उपापचय का मतलब है मेटाबॉलिक, मतलब कार्बो कार्बोहाइड्रेट का बनना या कार्बोहाइड्रेट का टूटना, इसमें सारी क्रियाएं सम्मिलित हो गई। या तो कार्बोहाइड्रेट है वो छोटा कार्बोहाइड्रेट है वो बड़े में बदलेगा, या कोई बड़ा कार्बोहाइड्रेट है वो छोटे में बदलेगा, तो दोनों तरह की इसमें क्रिया रहेगी। तो हमें इसमें कुछ क्रियाएं शामिल है, जैसे कुछ क्रियाएं हैं इसके अंदर, तो वो अपन पढ़ते हैं। जिसमें इसमें फर्स्ट है जिसको अपन कहते हैं ग्लाइकोजेनेसिस। थोड़ा इसको हम अंग्रेजी में याद करेंगे तो अच्छा याद होगा। देखो ग्लाइको और जेनेसिस, तो ग्लाइको का तो मतलब हो गया ग्लाइको, जैसे इसको इस, इस तरह से लेंगे अपन, ग्लाइको न लेकर इसको ग्लाइकोजन ले लेंगे, ग्लाइकोजन ये यहाँ तक ग्लाइको, ग्लाइकोजेनेसिस मतलब हो गया ग्लाइकोजन का निर्माण होना, जेनेसिस का मतलब है निर्माण होता है। तो क्या होता है कि हमारे यकृत के अंदर जो अधिक मात्रा में अधिक मात्रा में ग्लूकोज हो, होता है, जब अधिक मात्रा में ग्लूकोज होता है तो ये जो ग्लूकोज है ये किसके अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, ग्लाइकोजन में बदल जाता है। और बदल इसी प्रक्रिया को हम क्या कहेंगे, ग्लाइकोजेनेसिस कहेंगे, यानी ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में बदलना। ये कब होता है कि जब हमारे शरीर में अधिक मात्रा में ग्लूकोज पाया जाता है या यकृत में अधिक मात्रा में ग्लूकोज पाया जा रहा है, तब ऐसा काम होगा। कभी कभार ये होता है कि इससे उल्टा काम होता है कि शरीर में जब ग्लूकोज की कमी हो जाती है या बहुत हम हार्ड वर्क करते हैं, तब एक प्रक्रिया होती है ग्लाइकोजिनोलाइसिस, ग्लाइकोजिनोलाइसिस। तो इसमें अपन देखो, इसमें एक पूरा वर्ड ले लें ग्लाइकोजन और एक वर्ड ले लें लाइसिस। तो किस लाइसिस का मतलब हो गया टूटना, और ये हम पढ़ रहे हैं ग्लाइकोजन, तो इसमें ग्लाइकोजन क्या हो रहा है, टूटेगा। तो ये कब होगा, जब शरीर में ग्लूकोज की कमी हो जाती है, ग्लूकोज की कमी होती है, तब क्या होगा, जो जो ये अपने यकृत के अंदर पहले जो ग्लाइकोजन जमा हुआ था ऊपर वाली प्रक्रिया के द्वारा, वो ग्लाइकोजन है वो ग्लूकोज में बदलने लगेगा। तो इस प्रक्रिया को हम क्या कहेंगे, ग्लाइकोजिनोलाइसिस, अर्थात ग्लाइकोजन का टूटना। ये कब होगा? जब शरीर में ग्लूकोज कमी हो जाती है या हम बहुत देर तक कुछ हार्ड वर्क करते हैं तब शरीर में ग्लूकोज की कमी होने लग जाती है, तब हमारा यकृत है वो इस तरह से काम करके हमारे शरीर की बॉडी को ग्लूकोज की सप्लाई करता है। एक इसमें एक प्रक्रिया और होती है, इसको अपन कहते हैं ग्लूकोनियोजेनेसिस, ग्लूकोनियोजेनेसिस। तो इसमें होगा क्या कि मान लीजिए कि शरीर में कोई किसी तरह का कोई ग्लाइकोजन नहीं है, मतलब ग्लाइकोजन, ग्लाइकोजन है ही नहीं बिल्कुल शरीर में, और अब शरीर को ग्लूकोज की ज़रूरत है, यानी शरीर में ग्लूकोज की कमी है लेकिन ग्लाइकोजन भी नहीं है, तब यकृत क्या करता है कि देखिए इसमें होगा ये कि ग्लूको, ग्लूको का मतलब हो गया ग्लूकोज, और न्यू, नियो का मतलब आप ले सकते हो कि न्यू यानी नया, और जेनेसिस का मतलब हो गया फॉर्मेशन या निर्माण करना। तो ग्लूकोज का नया बनना, तो नया ग्लूकोज कैसे बनेगा कि इस, हम जानते हैं कि हमने कहा था कि यकृत में कई सारे वसीय अम्ल और अमीनो अम्ल पाए जाते हैं, ये तो हमारे लीवर में होते ही हैं, भरे रहते हैं। तो इन दोनों से यकृत जो कोशिकाएं हैं, यकृत सेल है, वो ग्लूकोज का संश्लेषण कर देती है, ग्लूकोज का संश्लेषण कर देती है। तो ग्लूकोज का संश्लेषण हो गया यहाँ पर इन वसीय अम्लों से या अमीनो अम्ल से, तब इसको हम कह रहे हैं कि नए ग्लूकोज का निर्माण हो रहा है। तो इस प्रक्रिया को हम कहेंगे ग्लूकोनियोजेनेसिस, अर्थात वसीय अम्ल या कोई अमीनो अम्ल है तो उनसे उनको तोड़ तोड़ कर ग्लूकोज का निर्माण करना। तो इस तरह से इसके अंदर ये संरचना हो गई। अर्थात हम ये कह देंगे कि अमीनो अम्ल या जो फैटी एसिड है, फैटी एसिड है उससे ग्लूकोज का निर्माण करना, और इस प्रक्रिया को हम कहेंगे ग्लूकोनियोजेनेसिस। और फोर्थ इसके अंदर जो उपापचय में देखें तो एक प्रक्रिया और होती है जिसको अपन कहते हैं ग्लाइको, ग्लाई, ये ग्लाई वाई है, तो ग्लाइकोनियोजेनेसिस, ग्लाइकोनियोजेनेसिस, ये तो है ग्लूको और ये है ग्लाइको। तो यहाँ पर ग्लाइको शब्द है, नियो शब्द है और जेनेसिस शब्द है। तो ग्लाइको किस में आता है? ग्लाइकोजन के लिए आता है। और नया का मतलब न्यू को मतलब न्यू मान न्यू होता है जैसे, और जेनेसिस का मतलब हो गया फॉर्मेशन। तो ग्लाइकोजन का निर्माण होता है। तो ग्लाइकोजन का निर्माण कैसे होगा कि बहुत ज़्यादा वसीय अम्ल है या इनकी मात्रा ज़्यादा है तो वसीय अम्ल या जो अमीनो अम्ल होते हैं, इनकी मात्रा बहुत ज़्यादा अगर यकृत में पड़ी हुई है तो वसीय अम्ल, वसीय अम्लों या अमीनो अम्ल से सीधे ही डायरेक्ट ही ग्लाइकोजन में बदलना। तो ग्लाइकोजन में बदलना, इस प्रक्रिया को हम क्या कह रहे हैं? ग्लाइकोनियोजेनेसिस कह रहे हैं। और ऐसा काम हमारे लीवर के अंदर पाया जाता है। तो जो मुख्यतः जो वसीय अम्ल होता है, जैसे एक लैक्टिक अम्ल है, उसके द्वारा बहुत ये काम होता है कि लैक्टिक जो एसिड होता है उसे डायरेक्ट ही लीवर है वो ग्लाइकोजन का संश्लेषण कर लेता है। नेक्स्ट अपन इसका कार्य पढ़ते हैं। अभी तो दो कार्य पढ़े हमने, नेक्स्ट तीसरा कार्य इसका पढ़ते हैं, नंबर थ्री कार्य, विष का हरण करना। विष का हरण जिसको अपन कहते हैं डिटॉक्सिफिकेशन। डिटॉक्सिफिकेशन का मतलब है कोई जहर है, कोई शरीर के अंदर कोई हानिकारक पदार्थ चल गया, तो शरीर में कोई हानिकारक पदार्थ चल गया, उस हानिकारक पदार्थ का विषहरण किया जाता है, अर्थात उसके जहरीलेपन को कम किया जाता है। तो ये भी हमारी यकृत का बहुत इंपॉर्टेंट कार्य है। चौथा कार्य देखते हैं अपन, जीवाणु का भक्षण। और जीवाणु का भक्षण कौन करता है? यकृत की जो हम पढ़ रहे थे कुफर, कुफर जो सेल है वो अगर कोई भी यकृत में जीवाणु चला गया, उस जीवाणु का ये भक्षण कर लेती है और हमारे शरीर की या लीवर की सुरक्षा करती है। नेक्स्ट एक इम्पोर्टेंट काम है इसका विअमीनीकरण। विअमीनीकरण को अपन कहते हैं डी अमीनेशन, अमीनेशन। तो क्या होता है कि यकृत के अंदर जो अमीनो अम्ल होते हैं, अमीनो एसिड होते हैं, उन एसिड को विअमीनीकरण द्वारा, विअमीनीकरण द्वारा अमोनिया में बदला जाता है, अमोनिया में बदला जाता है। तो ये काम भी हमारे लीवर के अंदर होता है, विअमीनीकरण का काम ये याद रखना आपको कि विअमीनीकरण हमारे लीवर के अंदर पाया जाता है। अब चूंकि ये जो अमोनिया है ना, ये बहुत जहरीली गैस है, तो इस जहरीले ये हमारे शरीर को नुकसान नहीं पहुंचाए तो तुरंत ही लीवर क्या कर लेता है, इस अमोनिया से यूरिया का निर्माण कर लेता है और यूरिया कम जहरीला होता है। तो जो ये अमोनिया गैस बनी, इस अमोनिया गैस जो ये है वो बहुत जहरीली है। तो इस जहरीली को एक चक्कर है जिसको अपन कहते हैं ऑर्निथीन, ये अपन नेक्स्ट पढ़ेंगे ऑर्निथीन। ऑर्निथीन चक्कर के द्वारा ये यूरिया के अंदर बदल जाती है और ये यूरिया क्या होता है, कम हानिकारक होता है, तो इसके अंदर इसको बदल दिया जाता है। फटाफट काम होता है ये।
नेक्स्ट इसका अपन काम पढ़ते हैं नंबर सात, हमारे रक्त का शुद्धिकरण। रक्त का शुद्धिकरण, रक्त का शुद्धिकरण कैसे कि जैसे कुफर कोशिकाएं हैं, कुफर सेल, ये कुफर सेल क्या करती है, जो जीवाणु आ गए उस जीवाणुओं का, इसके अलावा जो मृत आरबीसी है जिनका जीवन काल 120 दिन से ज़्यादा हो चुका है या वो वो पुरानी हो चुकी है तो उनका, या जो डेड डब्ल्यूबीसी है अर्थात मृत डब्ल्यूबीसी है उनको नष्ट कर देता है। तो इनको सबको ख़त्म कर देंगे तो, तो ये हमारे रक्त से हट जाएंगे और हट जाएंगे तो हमारा रक्त है वो शुद्ध हो जाएगा। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं कुछ विटामिन का संश्लेषण भी करता है, विटामिन का संश्लेषण। तो ये पता लगाया गया है कि जो हमारी यकृत कोशिकाएं हैं वो विटामिन ए का संश्लेषण भी करती है, इसलिए हमारी आंखों के लिए यकृत है वो अच्छा माना जाता है। तो जी इसके अंदर एक बीटा कैरोटीन होता है, उस बीटा कैरोटीन के द्वारा है लीवर है वो विटामिन ए का निर्माण कर लेता है। नेक्स्ट अभी उनका कार्य पढ़ते हैं कुछ है जैसे वसा, इसके अलावा विटामिन का संग्रहण, विटामिन का संग्रहण भी करता है ये। और विटामिन का संग्रहण के अंदर कौन से विटामिन, ए डी ई के और एक है विटामिन बी ट्वेल्व है। तो ए डी के है ये सब वसा में घुलनशील है, वसा में घुलनशील विटामिन ए याद रखना आपको, ए डी के और बी ट्वेल्व का ये संग्रह भी करता है। तो ये भी इसका एक महत्वपूर्ण कार्य हो गया। नेक्स्ट हम कार्य लेते हैं इसका लीवर का कि ए डी के जो वसा में घुलनशील, हम जानते हैं कि यकृत में वसीय अम्ल होते हैं तो वहाँ पर हमारे बहुत सारे विटामिन जैसे ए डी के और विटामिन बी ट्वेल्व का संग्रह भी किया जाता है। नेक्स्ट अपन कार्य पढ़ते हैं नंबर दस, वसा का संश्लेषण भी करता है ये और संचय भी करता है। तो जो हमारी यकृत सेल है वो अल्प मात्रा में, अल्प मात्रा में वसा का संश्लेषण व संचय करती है। बहुत अधिक मात्रा में नहीं करती है, वैसे बहुत अधिक मात्रा में तो हमारे वसीय ऊतकों में होता है, लेकिन फिर भी यकृत है वो कुछ मात्रा में वसा का संश्लेषण और संचय करता है। लेकिन अगर कई बार ये होता है कि जो आदमी या व्यक्ति है वो लंबे समय तक, लंबे समय तक शराब पीता है, शराब पीता है तो उसके यकृत में अधिक मात्रा में वसा जम जाती है और ऐसे लीवर को फैटी लीवर कहते हैं, फैटी लीवर कहते हैं। तो धीरे धीरे क्या होगा, ये जो फैटी लीवर है वो अंत में, जैसे इसका अंत में जो लीवर है वो धीरे धीरे नष्ट होने लग जाएगा, नष्ट हो जाता है। ये धीरे धीरे जो लीवर है वो ख़त्म हो जाएगा अगर कोई व्यक्ति ज़्यादा शराब पीता है तो। अगला अपन कार्य लेते हैं इसका इम्पोर्टेंट खनिजों का संग्रह। तो हमारा जो लीवर है वो बहुत सारे खनिजों का एक रिजर्वायर की तरह काम करता है, एक संग्रह स्टोरेज की तरह काम करता है। तो जिसमें एक आयरन है, कॉपर है, जिंक है, इसके अलावा बहुत सारे आयनों का ये संग्रह कर सकता है। नेक्स्ट अपन पढ़ते हैं रक्त का निर्माण। ये भी इसका बहुत इंपॉर्टेंट कार्य है कि क्या लीवर रक्त का निर्माण भी करता है और रुधिर को तोड़ने का काम भी करता है, यानी रुधिर का लयन का काम भी करता है, जिसको अपन दोनों प्रक्रियाएं कहते हैं। एक तो हीमोपोइसिस एंड हीमोलाइसिस। हीमोलाइसिस जिसमें हीमोग्लोबिन बनता भी और हीमोग्लोबिन का नाश भी होता है। तो ये यकृत का निर्माण और लयन कब होता है कि भ्रूणीय अवस्था में, जब भ्रूणीय अवस्था में हम थे तो भ्रूणीय अवस्था में यकृत है वो रुधिर का निर्माण करता है, क्योंकि उस टाइम हमारी बोन मेरो विकसित नहीं होती है, तभी ये काम करेगा। लेकिन वयस्क के अंदर क्या होता है कि वही यकृत है वो मृत आरबीसी का विघटन कर विघटन करके एचबी को तोड़कर क्या बना रहा था, biliverdin व bilirubin बना देता है। हमने पढ़ा था biliverdin किस तरह का वर्णक है, कौन से कलर का, ये हरे का, और bilirubin पीले रंग का वर्णक बनता है। तो हमने पढ़ा था ये। नेक्स्ट तेरह नंबर अपन देखते हैं इसका कार्य कि ये रक्त का संग्रह भी करता है। देखो इसका ब्लड बैंक की तरह भी ये काम कर रहा है। तो अल्प मात्रा में रक्त का संग्रह भी करता है, रक्त का संग्रह करता है। और रक्त में भी कौन सा, केवल मेनली आरबीसी का ये संग्रह करता है, डब्ल्यूबीसी का न करके आरबीसी का संग्रह करता है। अब इसका एक इम्पोर्टेंट काम और देखते हैं कि एक heparin, heparin का निर्माण करना, ये बहुत ही महत्वपूर्ण एक प्रोटीन है। तो जो यकृत सेल है वो heparin, heparin नामक प्रोटीन बनाती है, जो एक प्रतिस्कंदन प्रोटीन है। प्रोटीन है। प्रतिस्कंदन मतलब रक्त को जमने से बचा, जमने से बचाने वाली, क्योंकि हम जानते हैं कि हमारे रुधिर नलियों में रक्त कभी जमता नहीं है, लगातार दौड़ लगाता रहता है। तो रक्त को जमने से बचाने के लिए heparin जो एक बहुत ही महत्वपूर्ण केमिकल है या प्रोटीन है, जिसका स्राव भी यकृत के द्वारा किया जाता है। इसके अलावा जब हमें चोट लग जाती है तो बहुत सारा रक्त बहने लग जाता है और कुछ समय बाद हम देखते हैं कि अपन पाँच से दस मिनट के अंदर अंदर रक्त का थक्का बन जाता है। तो उसके लिए क्या होता है कि यकृत की जो कोशिकाएं हैं वो प्रोथ्रोम्बिन प्रोथ्रोम्बिन वह एक फाइब्रिनोजन, ये प्रोटीन ही होती है, ये फाइब्रिन की तरह होती है। प्रोथ्रोम्बिनोजन नामक प्रोटीन भी बनाती है जो रक्त का थक्का बनाने में सहायक है। जो हमारे तेरह कारक होते हैं रक्त को जमाने वाले, तो उनमें से ये भी कुछ कारक हैं प्रोथ्रोम्बिन और फाइब्रिनोजन। जब रक्त का स्राव होने लग जाता है, कट हो जाता है, तो ये वहाँ पर जाल बनाकर रक्त के थक्के को निर्मित करते हैं। तो ये बनते कहाँ पर, ये भी हमारा लीवर ही काम कर रहा है। तो इस तरह से हमारा लीवर प्रोथ्रोम्बिन और फाइब्रिनोजन का भी स्राव करता है। और इसका लास्ट अपन कार्य पढ़ते हैं कि हमारा जो लीवर है सर्दियों में हमारी सुरक्षा भी करता है। लीवर है वो सर्दियों में जैसे हीट प्रोडक्शन का काम भी करता है। जब बहुत ज़्यादा सर्दियाँ पड़ती है तो हमारा लीवर है वो हीट प्रोडक्शन सेंटर की तरह सेंटर की तरह काम करता है। तो ये हमें ऊष्मा भी देने का काम करता है। तो इस तरह से हमने आज के इस टॉपिक में हमारे लीवर को पढ़ा है। तो जिन विद्यार्थियों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों, अपने अन्य मित्रों के साथ इस चैनल को शेयर भी करें। तो कल मैं देखता हूँ कि कौन-कौन कितने के सब्सक्राइब करते हैं, इसका मेरे को पता चल जाता है। तो अपने चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और इस तरह से आपके कंटिन्यूसली ये वीडियो आते रहेंगे।